हेलो फ्रेंड्स, सबका दिन मंगलमय हो। Happy Cooking Moments में आज हम बनाएंगे methi masala puri। तो ये विंटर्स का टाइम है, इस समय काफ़ी अच्छी fresh methi मिलती है, तो ज़रूर ट्राई करिएगा। ये विंटर्स के लिए बहुत फ़ायदेमंद भी होती है, काफ़ी गर्म होती है। और चैनल सब्सक्राइब करिए, लाइक शेयर एंड कमेंट्स भी करिएगा। तो मैंने एक बाउल मेथी पत्तियाँ धुल करके पानी निकाल के रखा हुआ है और इसे हमें चॉप कर लेना है। तो चलिए बाकी ingredients देख लेते हैं। तो पहले हमें चाहिए होगा आटा। तो जिस बाउल से मैंने मेथी ली थी उसी बाउल से एक बाउल गेहूं का आटा लिया है और उसका वन थर्ड हमने बेसन लिया हुआ है और लगभग उतना ही या उससे थोड़ा सा कम मैंने Maida डाला है। आप चाहें तो केवल गेहूं के आटे का भी बना सकते हैं। मसालों में डालेंगे नमक, haldi, Chili flakes लिया है, थोड़े दाने जीरे के और अजवाइन है और ये Kasuri methi डाल लेंगे फ्लेवर्स के लिए। और इन ड्राई ingredients को हम आटे में मिक्स कर देंगे। मैंने नमक थोड़ा कम ही डाला है क्योंकि सब्जी के साथ खाना है, अगर आपको सूखा ही खाना है तो नमक की क्वांटिटी थोड़ा सा बढ़ा सकते हैं। तो हमारा आटा तैयार है, सूखा आटा। अब चलिए मेथी पत्तियां हम चॉप कर लेते हैं फाइन फाइन, बहुत महीन हमें इसे काटना है। तो हमारी मेथी भी तैयार हो गई है। और हमने Kasuri methi तो थोड़ी डाली ही है, थोड़ी सी धनिया पत्ती भी मैंने लगभग डेढ़ टेबल स्पून धनिया पत्ती काट के महीन बारीक काट के रखी हुई है, वो भी ऐड करेंगे। और Chili flakes तो लिया ही है, थोड़ी ग्रीन चिली भी मैं दो हरी मिर्चें ले रही हूँ। तो हरी मिर्चें मैं बीज निकाल करके इस्तेमाल करूँगी जिससे कि ये बहुत तीखा ना हो। अगर आपको तीखा पसंद है तो बीज के साथ ही आप इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। तो मैं बीज मैंने निकाल दिया है और इसको फिर छोटे-छोटे टुकड़ों में काट करके हम इसमें पत्तियों के साथ मिक्स कर देंगे। तो हरी मिर्ची भी हमारी गई। अब चलिए आटे में हम थोड़ा सा मोयन डालेंगे crispy बनाने के लिए। और फिर उसमें जो पत्तियां चॉप करके रखी हैं वो भी ऐड करेंगे और उसके बाद मिक्स करेंगे। फिर हम धीरे-धीरे पानी डालते हुए एक टाइट आटा लगाएंगे।
तो थोड़ा थोड़ा पानी डालते हुए हमें इसका एक टाइट आटा लगाना है, लेकिन तो गूँथना बढ़िया से है, नहीं तो फिर किनारे फटने लगेंगे। ज़रूरत पड़े तो तेल का हाथ भी लगा सकते हैं। हमारा आटा तैयार हो गया है, इसको ढक करके चार पाँच मिनट के लिए रख देंगे और ऊपर से थोड़ा सा हम तेल इसमें अप्लाई कर देंगे। और जब तक हमारा आटा रेस्ट हो रहा है, मैंने एक कढ़ाई चढ़ा दी है धीमी आंच पे और तेल गरम होने के लिए रख दिया है। Refined oil यूज़ करेंगे हम। और चलिए हमारा आटा रेस्ट हो चुका है, तो अब इसकी छोटी-छोटी लोइयाँ लेंगे और बढ़िया से हाथों से में से गोल करके चिपटा करके पेड़े बना करके बेलना शुरू करेंगे। और मैंने साथ में कढ़ाई भी चढ़ा दी है। अगर आप को बेलने में टाइम लगता है तो सारे पेड़े एक साथ पहले ही बना के रख लीजिए, फिर बेलते जाइए और कढ़ाई में डालते जाइए। तो तीन चार मैंने पेड़े बना लिए हैं और एक एक करके बेलते जाएंगे। तो उसके लिए सूखा आटा या सूखा Maida कुछ भी इस्तेमाल कर सकते हैं। मैंने थोड़ा Maida लिया है, उसी से मैं इसको पूरियों को बेलूँगी। तो ये पूरियाँ थोड़ी सी नॉर्मल पूरी से मोटी ही बनाएंगे हम और किनारे से थोड़ा सा चिकना कर देंगे अगर पत्तियाँ बाहर निकल रही हों तो। मैंने दो तीन पूरियाँ बेल ली हैं। अब चलिए कढ़ाई की तरफ चलते हैं। एक टुकड़ा आटा का डाल के देखते हैं। तो तेल गरम हो गया है, तो अब उसमें हम पूरियाँ डालेंगे, मेथी की मसालेदार पूरी डालेंगे और मीडियम हीट पे इसे दोनों तरफ से crispy और गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई कर लेंगे। बीच में हम इसको एक दो बार पलट देंगे। पूरी तैयार हो गई है, ये निकाल लेंगे और अब दूसरी पूरी डालेंगे। इसी तरह हम एक एक करके सारी पूरियाँ बना लेंगे। बड़े पैन में दो पूरियाँ, तीन पूरियाँ भी साथ में डाल सकते हैं। तो लीजिए हमारी मसालेदार पूरी तैयार है। ट्राई ज़रूर करिएगा, चैनल सब्सक्राइब करिएगा, लाइक शेयर एंड कमेंट्स भी करिएगा। Thank you for watching.